जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Noticethedate में। Daily current affairs में आप सभी का स्वागत है। आइए करते हैं दिन की शुरुआत एक पॉजिटिव कोट के साथ। Trust yourself, you can do this. आइए शुरू करते हैं। आरबीआई मौद्रिक नीति अपडेट, गवर्नर शक्तिकांत दास ने रेपो रेट में 50 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की, gdp का अनुमान घटाया। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने अध्यक्षता वाली छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति ने मौद्रिक नीति में अपडेट की घोषणा कर दी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को 50 बेसिस अंक से बढ़ाकर 5.90 कर दिया है। आइए जानते हैं विभिन्न दरों के बारे में जो निम्नानुसार है। Policy repo rate 5.90, standing deposit facility 5.65 percent, marginal standing facility rate 6.15 percent, bank rate 6.15 percent, fixed reverse repo rate 3.35 percent, cash reserve ratio 4.50 percent, security liquidity ratio 18 percent. सुरक्षित और कानूनी गर्भपात पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने घोषणा की है कि सभी महिलाओं को गर्भावस्था के 24 सप्ताह तक सुरक्षित और कानूनी गर्भपात का अधिकार है, चाहे उनकी वैवाहिक स्थिति कोई भी हो। Justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और ए एस बोपन्ना की बेंच के अनुसार एक गर्भपात नियम जिसने विवाहित और अविवाहित महिलाओं के बीच अंतर किया था, कृत्रिम और संवैधानिक रूप से एक ही स्तर पर जारी नहीं रखा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट का सिद्धांत है यतो धर्मस्ततो जया। भारत के संविधान के अनुच्छेद 124 के द्वारा आधारित है। न्यायाधीश अवधि होती है छः वर्ष की, पदों की कुल संख्या है चौंतीस। भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं Uday Umesh Lalit. Global innovation index 2022, Bharat छह पायदानों पर पहली बार शीर्ष 40 में। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी रैंकिंग के अनुसार global innovation index 2022 में भारत 132 देशों में 40वें स्थान पर पहुंच गया है, जो एक साल पहले की तुलना में छह स्थान ऊपर है। स्विट्जरलैंड, अमेरिका, स्वीडन, यूके और नीदरलैंड दुनिया के सबसे नवीन अर्थव्यवस्था। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। इसकी स्थापना हुई थी 14 जुलाई वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में। सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे। विपो के महानिदेशक हैं Darren Tang. Hurun India 40 और सेल्फ मेड रिच लिस्ट 2022 के तहत जीरोधा के निखिल कामत ने टॉप किया। जीरोधा के को फाउंडर निखिल कामत ने 17,500 करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ IIFL wealth Hurun India 40 and under self made rich list 2022 में टॉप किया है। ओला के संस्थापक भावेश अग्रवाल दूसरे स्थान पर हैं और media India media dot net के दिव्यांका तुर्किया तीसरे स्थान। linkedin द्वारा सूचीबद्ध भारत में शीर्ष 25 स्टार्टअप। दुनिया के सबसे बड़े ऑनलाइन प्रोफेशनल नेटवर्क linkedin ने भारत के लिए अपनी 2022 linkedin टॉप स्टार्टअप लिस्ट जारी की है, जिसमें उन शीर्ष 25 स्टार्टअप को शामिल किया गया है जिन्होंने अनिश्चित बाजार के माहौल में लचीलापन दिखाया और 2022 में कुछ इनोवेटिव किया है।
25 कंपनियां जिन्होंने LinkedIn top startup 2022 India list में जगह बनाई है, उनके नाम निम्न अनुसार हैं। Credio, Upgrade, Groww, Zepto, Skyroot Aerospace, MBA Chaiwala, Spinny, the Good Glamm Group, Growth School, Blue Smart, Share C, Hat, Ditto Insurance, Simple, Rapido, Class Us, Park Plus, Liz Club, Deal Share, Ultra Human, Living Food, FamPay, Ejnikul Cosmos, Stanza, Living, Pocket F M, Z Y P P Electric. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च की गांधीनगर मुंबई Vande Bharat express. Gandhinagar Mumbai central Vande Bharat express train 30 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांधीनगर से शुरू की। यह देश में तीसरी वंदे भारत ट्रेन है। पहले दो नई ट्रेन नई दिल्ली और श्री माता वैष्णो देवी कटरा और वाराणसी और नई दिल्ली के बीच चलाई जा रही है। नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन गुजरात और महाराष्ट्र को गांधीनगर और मुंबई के बीच जोड़ेगी। रविवार को छोड़कर यह ट्रेन सप्ताह में छः दिन चला करेगी। अधिकारियों के मुताबिक वंदे भारत ट्रेन बीस नौ सौ एक सुबह छः बजकर दस मिनट पर मुंबई सेंट्रल से रवाना होगी और दोपहर साढ़े बारह बजे गांधीनगर पहुंचेगी। वहीं वापसी में यह ट्रेन बीस नौ सौ दो गांधीनगर कैपिटल स्टेशन से दोपहर दो बजकर पाँच मिनट में रवाना होगी और रात आठ बजकर पैंतीस बजे मुंबई सेंट्रल पहुंचेगी। कुमार सानू, शैलेंद्र सिंह, आनंद मिलिंद को लता मंगेशकर पुरस्कार 2019-2021। प्रसिद्ध गायक कुमार सानू और शैलेंद्र सिंह और संगीत संगीतकार जोड़ी आनंद मिलिंद को अलग अलग वर्षों के लिए राष्ट्रीय राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार सम्मानित किया गया है। उन्हें दिवंगत महान गायिका की जयंती पर उनके जन्म स्थान इंदौर में प्रतिष्ठित पुरस्कार से प्रदान किया गया है। राज्य की संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर ने क्रमशः शैलेंद्र सिंह, आनंद मिलिंद और कुमार सानू को वर्ष 2019, 2020 और 2021 के लिए पुरस्कार से सम्मानित किया है। यह पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार के संस्कृति विभाग द्वारा प्रतिवर्ष प्रकाश संगीत के क्षेत्र में उत्कृष्टता को बढ़ावा देने के लिए दिया जाता है। इसमें दो लाख रुपए का नगद पुरस्कार और एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाता है। आइए जानते हैं कुछ वन लाइनर्स के बारे में। भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए सात परसेंट gdp की वृद्धि का अनुमान लगाया है। पुरस्कार विजेता पुस्तक लता सुरगाथा का अंग्रेजी अनुवाद जनवरी 2023 में जारी किया जाएगा। लता लाइफ इन म्यूजिक मूल रूप से लेखक कवि यतीन्द्र मिश्रा द्वारा हिंदी में लिखी गई है, जिसका अनुवाद प्रसिद्ध लेखक और अनुवादक ईरा पांडे द्वारा किया गया है। राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष और पूर्व सांसद सदस्य जयंती पटनायक का उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में निधन हो गया है। उम्मीद है आपको हमारा कंटेंट पसंद आया होगा। ऐसे ही शानदार कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें and press the bell icon. Thanks for watching.